क्या जूट फैला दिया CBI ने कि अर्विंद केजरिवाल ने इस केश से पल्ला जाड लिया और सिसोधिया पे आरोप लगा दिया जब खुद केजरिवाल जी ने इस पर आपत्ति की कि ये जूटी खबर CBI के द्वारा फैलाई जा रही है तो जज साहब ने कहा मुझे अर्विंद केजरिवाल के द्वारा दिये गए बयान को दिखाए और जब वो बयान देखा गया तो जज महोदे ने खुद कहा कि CBI के लोग गलत बोल रहे हैं अर्विंद केजरिवाल ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया मैं मीडिया के मित्रों से फिर अनुरोद करना चाहूंगा कोई भी खबर CBI के द्वारा या ED के द्वारा दी जाए ये हमारे खिलाफ दुर्भावना से काम कर रहे हैं ये हमारे खिलाफ एक राजमितिक साजिस के तहट काम कर रहे हैं BJP सरकार के इसारे पर काम कर रहे हैं CBI किरफतार करने कब पहुंसती है यह आप लोगों को और देश के लोगों को सोचना बहुत जरूरी है कैसे काम कर रही है देश की मोधी सरकार कैसे काम कर रही है केंदर सरकार की CBI और ED अब कल्पना कीजिए केजरिवाल जी को जब गिरिफतार किया गया उसी दिन इलेक्टोरल बॉर्ण का मामला सामने आया था साथ करोड रुपई के रिश्वत सरक्चन रेड़ी ने भारती जरता पार्टी को दी है इसका खुलासा हुआ था और उसी दिन केजरिवाल जी को गिरिफतार कर लिया गया था उसके बाद अर्विंद केजरिवाल के मामले में कोई न सबूत थे न बयान थे न गवा थे वो गवा फरजी तरीके से तैयार किये गए थे ये सब बाते सामने आई कई बार मैं इसको बता चुका हूँ सुप्रिम कोट ने उनको इंटरिम बेल दिया अंतरिम जमानत दिया और उस जमानत में सपस्ट रूप से सुप्रिम कोट ने लिखा अर्विंद केजरिवाल से समाज को कोई खत्रा नहीं है अर्विंद केजरिवाल कोई habitual offender नहीं है अर्विंद केजरिवाल का कोई criminal record नहीं है और उसके आधार पर उनको इंटरिम मिली फिर दुबारा वो नयाय लेके आदेश का सम्मान करते हुए जेल चले गए जब ट्रायल कोट ने उनको जमानत दे दी सारे नियम कानून सब कुस ताक पे रखके बगर आदेश की कापी के मोधी सरकार की ED ने हाई कोर्ट में जाकर इस्टे ले लिया जमानत पे इस्टे ले लिया और ED के नयाय ले ने जो आदेश दिया है उसको एक-एक व्यक्ति को पढ़ना चाहिए क्या दिखा है ED की ट्रायल कोर्ट ने क्या लिखा है ED के नयाय ले ने लिखा कि अर्विंद केजरिवाल का कोई मनी ट्रेल नहीं मिला है लिखा कि गोवा में पैसे का इस्तेमाल हुआ इसका कोई प्रमार नहीं है ट्रायल कोर्ट ने अपने जमानत के आदेश में साफ तोर पे लिखा कि ED फेयर और प्रम तरीके से काम नहीं कर रही है ट्रायल कोर्ट ने अपने जमानत के आदेश में लिखा कि ED दुर्भावना से काम कर रही है बायस दोके काम कर रही है तो अगर ये बंचाहे भारती जन्तफा पार्टी की के हमको एक मुख्यमंत़ी को पकल के जबर्दस्ति जेल में रखना ही है तो मुकदमे पे मुकदमा बनाते जाओगे जुटे मुकदमों की तो कोई सीमा है नहीं चाहे जितना आप लगाते जाईए तो मैं फिर दोरा रहा हूँ अर्विंद केजरिवाल को केंद्र की भाजपा सरकार के इसारे पर मोदी सरकार के इसारे पर जूटे बेबुनियाद तथेहीन बगैर सबूत के मुखदमा बनाकर उनको फसाय गया है उनको गरफतार किया गया है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें